आरबीआई का नया रूल आया है, अगर आप एक से दो EMI default करते हैं तो बैंक एनबीएफसी एक से दो EMI default होते ही आपको नोटिस भेजकर आपके ऊपर केस कर देंगे। आज की इस वीडियो में हम इसी विषय में पूरी चर्चा करेंगे और आपको सही चीज क्या है जानकारी देंगे। आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप जरा भी स्किप ना करें। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया, जो इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दी जा रही है आप 110% मिस कर देंगे। अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार से यूजफुल इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहें, वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहें, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए अब ज्यादा वक्त ना लेते हुए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमने आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी सर्विस शुरू की है, उसके बारे में आपको बता देता हूं। देखिए, ये हमारी एक पेड सर्विस है जहां पर आप लोग हमसे बात कर सकते हैं 24/7, अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं और हम आपको पूरे तरीके से बेटर से बेटर एडवाइस देने का पूरा प्रयास करेंगे। ध्यान रखें, यहाँ पर पूरे तरीके से जो आपको सर्विसेज मिलती है, हम पूरी तरीके से सिर्फ और सिर्फ आपको एडवाइस दे सकते हैं। हालांकि हम कोई एडवोकेट नहीं है और अगर हमें लगता है ये केस एडवोकेट के पास में जाना चाहिए तो हम उस केस को एडवोकेट के पास में फॉरवर्ड कर देते हैं और आपको एडवोकेट से कनेक्ट करा देते हैं। तो आप इस सर्विस का लाभ जरूर उठाएं। यहाँ पर आपको बहुत मिनिमम फी पे करके अच्छी खासी मदद आपको मिल जाएगी। अब वो सर्विस आपको लेनी कैसे है, तो देखिए, उस सर्विस को लेने के लिए हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको मैसेज करना है, अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर प्लस आपका जो प्रॉब्लम है वो। अगर आपका प्रॉब्लम पूरे तरीके से लगता है कि हम शॉर्ट आउट कर देंगे तो हम आपको बता देंगे आपको कितना चार्ज पे करना है और फिर एक टेलीफोनिकली आपका अपॉइंटमेंट फिक्स कर देंगे और आपको बेहतर तरीके से गाइड कर देंगे आपको क्या करना है। आइए अब बढ़ते हैं अपने मेन सब्जेक्ट की तरफ। आज की डेट में देखा गया है कुछ बैंक और एनबीएफसी के जो रिकवरी एजेंट हैं लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं अगर उनकी एक से दो EMI भी default हो जाए। ऐसा ही मेरे सामने एक केस आया, व्यक्ति ने बताया, सर मैंने बजाज फिनसर्व के माध्यम से एक एलईडी टीवी परचेस किया था, लगभग मैं सभी EMI जो है टाइमली दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी मेरी एक से दो EMI default हुई है और एक से दो EMI default होते ही मेरे घर पे एक नोटिस आया है जिसपे लिखा है recall notice. अब क्या ये पूरे तरीके से मेरे ऊपर केस करने के लिए तैयार है, क्योंकि मेरे पास में भी रुपया पैसा तो है नहीं, और रिकवरी एजेंट ने बताया है कि आरबीआई का नया रूल आया है, अगर आप पूरे तरीके से पेमेंट नहीं करते हैं तो आपके ऊपर एक से दो EMI default होने पर ही केस हो जाएगा। देखो, हमने आपको ये नोटिस भी दे दिया है। अब देखिए, जो एक आम व्यक्ति होता है उसके पास में डीपली इंफॉर्मेशन नहीं होती है, नॉलेज का बहुत ज्यादा अभाव होता है, तो व्यक्ति को जैसे बताया जाता है व्यक्ति समझ जाता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कभी भी कोई बैंक और एनबीएफसी जब तक आपका लोन एनपीए ना हो जाए तब तक आपके ऊपर लीगल एक्शन नहीं ले सकता। ये आरबीआई का रूल कहता है। ऐसा कोई आरबीआई का रूल नहीं है कि एक से दो EMI default होते ही आप व्यक्ति के ऊपर एक्शन ले लो। अगर कोई ऐसा आपको बता रहा है तो वो एक रिकवरी एजेंट है, आपका बेवकूफ बना रहा है। अब एनपीए क्या होता है, पहले आप इस चीज को समझिए। एनपीए होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ऐसा पैसा जो बैंक और एनबीएफसी को किसी प्रकार का कोई भी फायदा नहीं दे रहा है, समझ रहे हैं ना। अब ये होता कब है एनपीए? वैसे तो बहुत सी वीडियो में क्लियर कर चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं आपको डिटेल में बताता हूं। एनपीए तब होता है जब कोई व्यक्ति किसी बैंक एनबीएफसी से लोन ले चुका है और लगातार अपनी तीन EMI default कर देता है, 92 डेज तक कोई भी पैसा नहीं पे करता है, तो आपका जो अकाउंट है लोन का वो एनपीए कर दिया जाता है, राइट। अब एनपीए होने के बाद में बैंक और एनबीएफसी के पास में पूरा अधिकार है, वो आपको एक नोटिस भेजे और नोटिस में बताए कि भैया इतना आपका अमाउंट बन चुका है और अब आप एनपीए की कैटेगरी में आ चुके हो, आप पूरे तरीके से पेमेंट कीजिए, अन्यथा हमें लीगल एक्शन के लिए जाना पड़ेगा। वेरी सिंपल। एनपीए होने के बाद में अगर कोई नोटिस आ रहा है तो फिर उसको आप थोड़ा सा आ, मतलब ध्यान दें, अच्छे तरीके से देखें चीजों को क्या है। अब जो आपको एक या दो EMI default होने पर रिकॉल नाम का नोटिस मिल रहा है, तो recall notice में सिर्फ इतना ही बताया जाता है कि भाई आपका जो लोन अकाउंट है वो एनपीए होने वाला है, आप इतने समय के अंदर पेमेंट कर दीजिए, बस सिंपली, ज्यादा कुछ उसमें नहीं होता है। लेकिन कुछ रिकवरी एजेंट क्या करते हैं, लोगों से बातचीत करके उनको पढ़ लेते हैं कि ये कितने नॉलेजेबल है और इसको नॉलेज है भी या नहीं है। उसको पूरे तरीके से जब वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो उसका उसी तरीके से वो बेवकूफ बनाते हैं। आप उस recall notice को किसी भी एडवोकेट के पास में लेकर के जाइए, वो आपको रियलिटी बता देगा। तो ये आपको पूरी तरीके से सुनिश्चित करना है कि ऐसा कोई आरबीआई का रूल नहीं है आपकी एक से दो EMI default होते ही आपके ऊपर केस हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। एनपीए होने के बाद में ये सब चीजें होती हैं। तो आप पूरी तरीके से ना डरें, घबराएं ना, कोई टेंशन ना लें, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। देखिए, अगर आपके पास में रुपया पैसा है तो आप पेमेंट करके अपना पीछा छुटा लीजिएगा, अगर पैसा नहीं है तो फिर क्या कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है, बस cibil तो इम्पैक्ट करेगा ही। तो आप एक से दो EMI default होने पर चिंतित मत होइएगा कि आपके ऊपर केस हो जाएगा, आरबीआई का रूल है, ऐसा कोई केस वगैरह आपके ऊपर नहीं होगा। आप जब प्रॉपर तरीके से आप इकट्ठा अपनी EMI को पे कर दीजिएगा। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है, वीडियो को आप लाइक करके जा सकते हैं। हेल्पफुल नहीं रही है, वीडियो को आप डिसलाइक कर सकते हैं। कोई सुझाव देना है आपको, ईमेल और कमेंट के जरिए दे सकते हैं। अब आप मुझे आज्ञा दीजिएगा, मैं फिर मिलता हूं किसी और वीडियो में। Thank you so much.